बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि descriptive statistics क्या होती है और कौन-कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो descriptive statistics जो है इसको नुमायाँ करते हैं as compare to inferential statistics. तो बेसिकली statistics के दो टाइप्स हैं, एक का नाम है descriptive statistics, एक का नाम है इन्फ्रेंशियल statistics. इन दोनों को हम देखेंगे और एग्जांपल्स के साथ देखेंगे कि किस तरीके से descriptive statistics में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं और जब हम इन्फ्रेंशियल statistics पे जाते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ें हमारे माइंड में होना ज़रूरी हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ and here you can see कि हम आज जो काम कर रहे हैं बेसिकली हमने statistics से ही स्टार्ट करना है। Statistics, statistics की जो डेफिनेशन है आपको पहले भी पता है, हमने बड़ी दफ़ा पढ़ी है statistics की डेफिनेशन, तो मैं आज वही statistics की डेफिनेशन दोबारा से उठा के यहाँ पे लेके आता हूँ और उसको हम देखते हैं कि statistics क्या है। Statistics is the science of collecting, analysing, interpreting और presenting and organising the data. तो हमारे पास जो कलेक्शन से, एनालाइज से, इंटरप्रेट से, प्रेजेंट से पांचवा स्टेप होता है ऑर्गेनाइजिंग the data. तो आप खुद भी जानते हैं कि जब हम डेटा को डील कर रहे होते हैं तो हमें इन पांच स्टेप से गुजरना पड़ता है। और रिसेंटली मैंने आपको जो, अ, सैम्पलिंग का स्टेप है वो बताया था, जिसके अंदर हमने बाकायदा देखा था किस तरीके से डेटा कलेक्ट किया जाता है। तो डेटा कलेक्ट करने के बाद आपके पास कौन-कौन सी ऐसी टर्मिनोलॉजीज होती हैं जिनको आप यूज़ करते हैं और उन टर्मिनोलॉजीज को यूज़ करने के बाद आप किस तरीके से उनको अपने एनालिसिस के अंदर लेके आते हैं, आज हम वही चीज़ देखने वाले हैं। सो, सबसे पहली चीज़ ये है कि statistics के लिए डेटा ज़रूरी होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता दिया और आपको भी पता है, तब से लेक्चर्स आप सुन रहे हैं मेरे statistics के। तो डेटा जो है वो statistics का या data science के लिए ये रॉ मटेरियल होता है। तो अगर आप रॉ मटेरियल अच्छा नहीं कलेक्ट करते तो आपकी फाइनल प्रोडक्ट जो है वो अच्छी नहीं आती, ठीक है। तो इसका मतलब है कि डेटा जो है वो उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। अब डेटा कलेक्शन का स्टेप हमने सैम्पलिंग तक पढ़ लिया। सैम्पलिंग में और भी काफ़ी चीज़ें हैं जो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता मैं जो statistics की बुक लिख रहा हूँ वो आपके पास जब आएगी तो उसके अंदर सारी चीज़ें मैंने मेंशन की होंगी। Second thing is analysing the data. Analysing the data. तो आपको भी पता है कि जब आपने डेटा को एनालाइज करना होता है statistics के अंदर, इसकी दो मेजर टाइप्स होती हैं कि आप किस तरीके से डेटा को एनालाइज करते हैं। पहली जो मेजर टाइप है statistics की उसको बोलते हैं descriptive statistics, जिसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और एक और दूसरी टाइप जो है इसी की वो होती है इन्फ्रेंशियल, इन्फ्रेंशियल statistics. अब ये दोनों जो टाइप्स हैं इन्फ्रेंशियल statistics और descriptive statistics, ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत मिलती जुलती हैं, लेकिन in some way it's also different. For example, आपके पास जो डेटा आ गया है, अगर आपके पास कोई डेटा मौजूद है, descriptive statistics की अगर बात की जाए, आपके पास है जनाब डेटा, आपने वो डेटा लिया, डेटा लेने के बाद आप डेटा पे जो पहले इनिशियल काम करते हैं वो होता है कि डेटा को समराइज करते हैं, आप डेटा को डिस्क्राइब करते हैं ठीक है, डेटा को अच्छे से खंगालते हैं, यानी कि डेटा की निटी ग्रिटीज देखते हैं, निटी ग्रिटीज ऑफ डेटा। यही नहीं, आप डेटा को एक्सप्लोर भी करते हैं, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि descriptive statistics में क्या होता है कि आप डेटा को समराइज करते हैं, डिस्क्राइब करते हैं, निटी ग्रिटीज देखते हैं, एक्सप्लोर करते हैं डेटा को, और डेटा के डिफरेंट किस्म के फीचर्स जो हैं आप वो चेक करते हैं, ठीक है। फीचर्स भी चेक करते हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे अगर मैं फीचर्स लिखूं तो आप फीचर्स भी चेक करते हैं। अब एक मिसाल इसकी मैं सिंपल सी आपको दे देता हूँ, आपके दिमाग में वो मिसाल अगर बैठ गई तो it would be easier for you to understand. मिसाल ये है कि ये मेरे पास एक इस तरीके से एक ऑब्जेक्ट मैंने बना दिया है, ठीक है। और अगर आप गौर करें इस ऑब्जेक्ट को, अगर आप गौर करें तो it resemble somehow human beings के जो हमारे मेन करैक्टरिस्टिक्स हैं उनके ऊपर ये डिपेंड करता है, ठीक है। आपका डेटा भी इसी तरीके से एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जिसके अंदर अगर वो रेक्टेंगुलर डेटा है, रेक्टेंगुलर डेटा, रेक्टेंगुलर डेटा कौन सा है? जो स्ट्रक्चर डेटा होता है आपके पास, खास तौर पे एक्सेल शीट्स के अंदर जो रोज एंड कॉलम से मिलके बनता है, समथिंग लाइक दिस, रोज और कॉलम से जो मिलके बनता है। इस डेटा को जब आप चेक करते हैं तो आपको भी पता है कि इस डेटा में या तो आप रोज को डिस्कस करेंगे या आप कॉलम्स को डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिर कॉलम्स जो होते हैं ये होते हैं वेरिएबल, जो हम पिछले दिनों पढ़ते आ रहे हैं। इन वेरिएबल्स को आप करेंगे समराइज। फॉर एग्जांपल आप मीन, मीडियन, मॉड उसका निकालेंगे, मीन हो गया, मीडियन हो गया, मॉड हो गया, यानी कि उनका सेंटर चेक करेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, समराइज करने के बाद आप उसको डिस्क्राइब भी कर सकते हैं कि इसके अंदर है क्या, वो आप बताएंगे। फिर आप वेरिएबल्स की डेटा टाइप देखेंगे, और इसके अलावा आप बहुत ज़्यादा ऐसे एनालिसिस करेंगे जो वेरिएबल को देखने से लेके वेरिएबल के दूसरे तीसरे इंटरेक्शंस तक भी जाएगा, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, वेरिएबल यानी कि वो जो कॉलम है उसका आपस में अपने अंदर वाले डेटा पॉइंट से क्या लिंक है, इसको बोलते हैं यूनिवेरिएट एनालिसिस। अगर इस कॉलम का किसी दूसरे कॉलम से डेटा का लिंक देखा जाए, यानी कि दो कॉलम का आपस में लिंक्स देखा जाए, इसको बोलते हैं बाइवेरिएट एनालिसिस। और अगर इसी तरीके से हमारे पास अगर तीन, दो से ज़्यादा वेरिएबल्स हैं, उनका आपस में हम लिंक देखें सभी का आपस में, इसको बोलते हैं मल्टीवेरिएट एनालिसिस।
मिसाल के तौर पे हम डिफरेंट किस्म के एनालिसिस कर रहे हैं वेरिएबल को देखते हुए, ठीक है। अब ये हमें कैसे समझ आएगी कि हमने करना क्या है आखिरकार? तो यहाँ पे अगर मैं आपको डेटा सेंटर में रखूं, मतलब यहाँ पे हम डेटा रखते हैं सेंटर में, ठीक है, और इसकी चार सिमतैन अगर बना लें, चार सम्मतें, एक ऊपर को जा रही है, एक नीचे को जा रही है, एक राइट जा रही है और एक जा रही है लेफ्ट, ठीक है। ये चार सिमतों के थ्रू आप डेटा को समराइज कर सकते हैं और डेटा का लिंक देख सकते हैं विद इन द डेटा फ्रेम, ठीक है। यानी कि आप डेटा को अच्छे से समझ सकते हैं। समझ आ गई, यहां तक क्लियर हो गया, ठीक है। अब सबसे पहले क्या है कि डेटा की कंपोजिशन कैसी है, कंपोजिशन, ठीक है। फिर आपके पास दूसरी चीज क्या आ जाती है, डिस्ट्रीब्यूशन, कि डेटा डिस्ट्रीब्यूट कैसे हो रहा है विद इन अ वेरिएबल, किस तरीके से जा रहा है। फिर आपने देखना है डेटा का कंपैरिजन, यानी कि डेटा के अंदर जो वेरिएबल्स हैं उनका आपस में कंपैरिजन देखना है, और यहां पे उनका देखना है रिलेशनशिप, ठीक है। ये चार समतें अगर आप देख लेना तो इसी के अंदर वो सारे पॉइंट्स आ जाते हैं जो मैंने अभी आपको यहाँ पे बताए हैं, जो ख़ास तौर पे descriptive statistics के अंदर हम देखते हैं। यानी कि आप रोज़ कॉलम्स हैं तो ये इसकी डेटा की कंपोजिशन है, रोज़ और कॉलम्स बने हैं। वेरिएबल में कौन कौन से वेरिएबल टाइप है, कैटेगोरिकल है, क्वांटिटेटिव है, क्वालिटेटिव है, वट एवर इट इज़, आपने वो देखना है, वो भी कंपोजिशन में आ जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन में आ जाता है कि किस तरीके से डेटा डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, जो हमने डिफरेंट किस्म की डिस्ट्रीब्यूशंस पढ़ी हैं, ठीक है। फिर हमारे पास जब कंपैरिजन देखना है या हमने रिलेशनशिप देखना है तो हम एक वेरिएबल का दूसरे के साथ भी देख सकते हैं और एक का तीन चार के साथ भी देख सकते हैं, and so on we can move forward. तो हमारे पास अगर ये वाली एक चार सिमतों वाली इस तरीके से आप डिस्ट्रीब्यूशन अपने माइंड में रखें, then it would be far easier for you to understand कि किस तरीके से ये सारे का सारा एनालिसिस जो है descriptive statistics के अंदर चलता है, ठीक है जी। यहाँ तक आपको समझ आ गई है। और ये बेसिकली ये जो गाइड है चार सिमतों वाली, ये गाइड का आइडिया जो है बेसिकली ये एंड्रयू अबेला की गाइड फॉर प्लॉटिंग जो है वहां से भी आप ले सकते हैं, ठीक है। एंड्रयू अबेला जो है वो प्लॉटिंग गाइड जो मैंने आपको पहले भी बताई थी, लेकिन हम आगे आगे देखेंगे descriptive statistics में कि वो कौन सी गाइड और किस तरीके से हम उसको फॉलो कर सकते हैं। तो उसमें कंपोजिशन है, कंपैरिजन है, डिस्ट्रीब्यूशन है, रिलेशनशिप है, एंड देन आपके पास चार किस्म के इस तरीके से चीज़ें आ जाती हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ अभी।
इट्स समथिंग लाइक आप क्या करते हैं कि अगर आप इन चारों चीज़ों में स्पेसिफिक किस्म के प्लॉट्स बनाना चाहें ना, मतलब हर एक कैटेगरी के प्लॉट्स, तो वो प्लॉट्स की टाइप भी डिफरेंट होती है, ठीक है। और ये स्ट्रेटजी आपको यहाँ से एंड्रयू अबेला, जिनकी ये गाइड है, उनके स्पेलिंग होते हैं एंड्रयू अबेला चार्ट गाइड इसे बोलते हैं, या प्लॉटिंग गाइड, प्लॉटिंग गाइड, ठीक है। आप यहाँ पे देखें चार ही जुज़ हैं इसके भी, अगर देखें कंपैरिजन, रिलेशनशिप, कंपोजिशन, डिस्ट्रीब्यूशन, और हर किस्म के प्लॉट्स जो हैं ये आपको यहाँ पे बताए गए हैं कि कौन से चलेंगे, दो वेरिएबल्स के कैसे चलेंगे और बाकी वेरिएबल्स के कैसे चलेंगे। या आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो आपको बहुत इजीली मिल जाएगा। सो डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आप हिस्टोग्राम बनाएंगे या ये वाली प्लॉट बनाएंगे। फिर आपके पास आ जाता है स्टैटिस्टिक करना है, कैसे आपने देखना है कंपोजिशन का, करेक्टरिस्टिक्स कैसे देखनी है कि डेटा कितनी चीज़ों से मिलके बना है, उसमें कौन कौन सी यूनिक वैल्यूज़ है, मॉड क्या है, मीडियन क्या है, सो ऑन। फिर कंपोजिशन के अंदर भी आप देखेंगे कि किस तरीके से वो डेटा पूरे का पूरा हमारे पास, अ, जो है वो, अ, सॉरी कंपैरिजन के अंदर आप देखेंगे कि मीन, मल्टीपल मीन्स को किस तरीके से कंपेयर करना है। सो ये आपके पास चार चीज़ें हैं जो descriptive statistics का मेन जुज़ है। मेरे ख्याल से अगर आप इसको अच्छे से समझ लेते हैं तो आपके लिए बाकी चीज़ों को समझना बहुत ही आसान हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया, होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा यहाँ तक। अब होता क्या है, जब आप descriptive statistics या descriptive statistics के बाद, अ, इन्फ्रेंशियल statistics को देख रहे होते हैं तो आपके माइंड में एक क्वेश्चन आता है कि अच्छा हम ये यहाँ पे कर लेंगे तो फिर आगे हम इन्फ्रेंशियल statistics में क्या करेंगे। अब मैं आपको समझाता हूँ। अक्सर औकात आप कंपोजिशन, रिलेशनशिप या डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन होगी या कंपोजिशन होगी या सैंपल के बारे में जब बात कर रहे होते हैं, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। ये मेरे पास है जी पॉपुलेशन, ठीक है, ये मेरे पास सारी पॉपुलेशन है, ये वाइट डॉट्स जो हैं ये मेरे पास सारी की सारी पॉपुलेशन को शो कर रही है। अब मैं क्या करता हूँ, इनमें से कुछ जो पॉइंट्स हैं उनको उठा लेता हूँ और उनको ले आता हूँ साइड पे। मिसाल के तौर पे एक ये पॉइंट है, ठीक है, इसे मैंने उठा लिया, और फॉर एग्जांपल यहाँ से ये वाला पॉइंट जो है इसे उठा लेता हूँ, ठीक है, दो हो गए। फिर यहाँ से एक पॉइंट है, इसे उठा लेता हूँ, तीन हो गए, ये दो ये वाले उठा लेता हूँ। मैंने इन पॉइंट्स में से पांच पॉइंट्स को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। मतलब ये कि ये जितने भी पॉइंट्स हैं ये सारी की सारी पॉपुलेशन है, और इसमें से जब मैंने सैम्पलिंग की, रैंडमली मैंने चार पांच सैंपल निकाले, तो ये मेरे पास एक सैंपल कहलाएगा, ठीक है, सैंपल। अब सैंपल के ऊपर जो भी आप स्टडी कर रहे हैं, यानी कि जो इस डेटा के ऊपर रहते हुए आप कोई भी एनालिसिस कर रहे हैं ना, वो सारे के सारा descriptive statistics में आ जाता है। यानी कि आप इसी का आपस में लिंक चेक कर रहे हों, कंपोजिशन इसकी, डिस्ट्रीब्यूशन इसकी, इसी सैंपल के बारे में बात करें और इसी सैंपल पे रहें, इसको बोलते हैं descriptive statistics, ठीक है। अब जब आप इस सैंपल से जो रिजल्ट आए हैं, यानी कि इस सैंपल के रिजल्ट्स आ गए आपके पास ये, आप इन रिजल्ट्स को पूरी पॉपुलेशन पे फिट करें या इस रिजल्ट्स को जब आप पूरी पॉपुलेशन पे लिंक करते हैं, इसको बोलते हैं इन्फ्रेंस जनरेट करना। इन्फ्रेंस क्या होता है कि सैंपल के रिजल्ट्स की बेस पे आप पूरी पॉपुलेशन पे वही सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो थोप रहे हो, इसको बोलते हैं इन्फ्रेंस जनरेट करना। और जब आप ये वाले रिजल्ट जो इन्फ्रेंस पे पूरे के पूरी पॉपुलेशन पे डाल रहे होते हैं, इसको बोलते हैं इन्फ्रेंशियल statistics, ठीक है। इन्फ्रेंशियल statistics यहाँ पे होती है। तो ये हमारे पास एक बेसिक जो है लाइन वो ये वाली है कि यहाँ पे आपने सैंपल के बारे में जब स्टडी करनी है, जो सैम्पलिंग लेने से लेके ऑनवर्ड सैंपल के बारे में जो आप बात कर रहे हैं, इसको बोलते हैं descriptive statistics, और ये होती है पॉपुलेशन। अब अक्सर औकात पॉपुलेशन और सैंपल के अंदर बड़ी कंफ्यूजन चल रही होती है, but you need to be very careful. जब भी आप पॉपुलेशन को डिस्कस कर रहे हों तो आप पूरी की पूरी पॉपुलेशन को डिस्कस कर रहे हो, ना कि सैंपल को पॉपुलेशन बना रहे हो, ठीक है। अब इसकी मैं मिसाल देता हूँ, एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। मैं एक क्लास पढ़ा रहा हूँ जिसका नाम है क्लास टेंथ। टेंथ क्लास को मैं लेक्चर दे रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं टेंथ क्लास के जो पचास बच्चे हैं इन सभी की हाइट या वेट का डेटा ले लेता हूँ, हाइट एंड वेट का डेटा, ठीक है। अब हाइट और वेट का डेटा, जब कभी मैं कहूंगा कि टेंथ क्लास की हाइट और वेट का डेटा, टेंथ क्लास की हाइट और वेट का डेटा इतना है, ये इसका मीन है, ये इसकी एब्रीवेशन है और ये ये फलां फलां चीज़ें हैं इसके अंदर, मतलब मैंने descriptive statistics लगा ली। जब तक मैं यही कहूंगा ना कि ये टेंथ क्लास का डेटा और पूरी की पूरी क्लास के मेंबर्स का हमने डेटा लिया है, तो हम टेंथ क्लास की फिफ्टी जो है इसे पॉपुलेशन कह सकते हैं, ठीक है, ये पॉपुलेशन कंसीडर किया जा सकता है। बट अगर आप कहें कि टेंथ क्लास के पचास बच्चों में से सिर्फ दस के सैंपल लिए हैं हमने और दस के सैंपल लेके उनका डेटा लिया हमने और उनसे रिजल्ट्स पे हम कह रहे हैं कि पूरी टेंथ क्लास का ये वाला इन्फ्रेंस होगा, उसको बोलेंगे inferential statistics. On the other side अगर आप पचास बच्चों का डेटा ले रहे हैं और वो टेंथ क्लास के बच्चे हैं, अगर इनके रिजल्ट्स को, पचास बच्चों के रिजल्ट्स को आप पूरे स्कूल पे, पूरे स्कूल के ऊपर फिट करने बैठे तो ये भी इन्फ्रेंशियल statistics होगी, ठीक है। सो पॉपुलेशन और सैंपल के अंदर बड़ी एक रिफाइन और फाइन लाइन है जो आपने डिसाइड करना है कि सैंपल कहाँ से लिया जाए, ठीक है। सो सिंपली आपके पास ये चार जुज़ हैं, इनको आपने देखना है और आपके पास descriptive statistics जो है वो बहुत आसानी से आपको समझ आ जाएगी। यहां तक आपको समझ आ गई होगी कि क्या चीज़ें चल रही हैं और किस तरीके से descriptive statistics जो है वो काम करती है। अब descriptive statistics के अंदर आपको जो कॉन्सेप्ट समझने चाहिए मैं उनके बारे में बात करता हूं।